आज हम बताएंगे आपको चैर रस्षी वड़ा यानि चैर की डबल हो जाएगी आठ रस्षी का पट्टा पशुओं के गड़े में बनने का कैसे बनता है नई टक्निक से नई डिजान से वो बताएंगे आपको अब लेंगे हम ये चैर रस्षी आलाग चैर रस्षी है जो के एक की लंबाई करीब करीब सन्हों दस फूट आ यानि बड़ी थोटी प्सक्राइब के पूरे मैस के लिए यह बने गारेब ग्रीग ग्यन्स ऑी इक रस्षी होगी जैर्सेशएं के लंबाई इंवारीज श्वारीश फूत तो यह चैयर रसी हमारे पास चैयरों के शिरे में ला लेते हैं और यह चैयर शिरे इस साइड हैं इनको भी हम साफ मिला लेंगे ऐसे ही अब इनका सेंटर लेते हैं दोरी करके यह बीच आ जाएगा इनका ऐसे हैं अब हम इनकी करेंगे बीच से गुठाई ऐसे लेंगे करीब करीब दो डाइंच इस साइड दो डाइंच आगे लेंगे चैयर सब चैयर इनक से करीब हो जाएगे इस पर हम सिधा सिंपल हा ऐसे बढ़ चड़ाएंगे ऐसे हैं जैसे आमरसी की गुंदाई होती है उसी तरह सिंपल गुंदाई इसकी ज्यादा लंब चोड़ा काम नहीं है यह ऐसे बार बार वा उसके उपर से वा उसके उपर से ऐसे चलती रहेंगी अगर आपके पकड़ने में रसाई ना होए तो आप यहाँ पर टेप भी लगा सकते हैं ताकि यह उद्ड़ नहीं ऐसे हम उठय बार को डाल लेते हैं अब यह च्यार सी और उनके उपर से यह च्यार सी यह कैसे लेनी है जैसे एक आगे की छोड़के ये वाली, ये छोड़कर इस से आगे वाली और ये छोड़कर इस से आगे वाली और लास्ट में ये छोड़कर ये पीछे. ऐसे लगेंगे अब हमने ये वाली रसी इसके उपर से लेए ऐसे और सबसे लास्ट वाली थी या निचे वाली के इसके निच्छे से निकाल देंगे ऊपर वाली को आपर से टेपाया देंगे ऐसे यह एक छोड़ कर एक दबानी है यह यह उपर से अब फिर इसे तरह जो लास्ट वाली है वा यह निच्छे दबरी थी यह उच्छे है या इसके निच्छे से अब वाली है इसके उपर से इसके फिर निच्छे वाली के निच्छे से उपर वाली के उपर से ऐसे ऐसे होती चलेगी यह कुंदाई यह एसे होती रहेगी जो यह रस्षी ली है हमने इसकी करीब आट नो फुट के लंबाई है और मोटाई इसकी करीब-करीब डाइनम है आठ रस्षी ओने नाते इस पट्टे की चोड़ाई भी करीब डाइन्स के करीब-करीब हो जाएगी जो के बहुत सुन्दर और सुना लगे गाई करीब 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 झाल झाल और अब ये अमारा पट्टा लगबग बढ़ने के करीप पहुंच गया है लगबग त्यार हो तुक्या ये है अब लगाएंगे इसके अगले श्रे पर ये गाठ गाट ये गाठ लग जाएगी और ये हमारा पट्टा बनकर त्यार हो गया है इसकी चोड़ाई लगबग डाई इंच के करीब हो जाएगी और ये पशू के गड़े का आर यानि उनका शिंगार जिसको हम गड़े अपट्टा बोलते हैं ये बनकर अब अमारा त्यार हो गया और ये वजन में भी अलका है मजबूत तीज की बहुत ज्यादा है अगर शिंगार के लिए ची तो आप किसका शिंगार भी कर सकते हो पसू को बांधना चाहिए तो इससे बांध भी सकते हो ये इस साइड चोड़ाई काफी है इस साइड से बिलकुल बारिक है ये बहुत संदर और सोना लगेगा है करता है